नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ज्योग्राफी क्लास 11th NCERT की किताब चल रही है। चैप्टर नंबर वन मैं कंप्लीट कर चुका हूँ। आप एनसीईआरटी 11th क्लास की ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट में देखिए जाके चैप्टर वन की आपको तीन के तीन वीडियोस मिल जाएंगी। चैप्टर वन मैंने तीन पार्ट्स में कवर किया है। यहाँ पे चैप्टर टू शुरू कर रहे हैं। एक्चुअली में यूनिट टू की शुरुआत हो रही है जिसका टाइटल है अर्थ। यहाँ पे origin and evolution of earth, interior of earth, Wegener Wegener की कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट की theory, plate tectonics, earthquakes, volcano की बात होगी इस यूनिट में। इस यूनिट का एक छोटा सा पार्ट है ये चैप्टर नंबर टू, जिसका टाइटल है origin and evolution of earth. In topic से रिलेटेड ऑलरेडी मैं अपने चैनल पे और बहुत सी इंडिविजुअल वीडियोस बना चुका हूं, जिनका रेफरेंस मैं आपको पढ़ाते पढ़ाते आगे देता रहूंगा। बहुत ही बेसिक तरीके से और बच्चों के समझाने के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे चीजें शुरू की गई हैं इस चैप्टर में। जैसे कि for example, do you remember the nursery rhyme twinkle twinkle little star. कुल मिला के जब से हम लोग छोटे हैं ये बात बिल्कुल सच है कि जो स्टारी नाइट्स हैं, you know, तारों से चमकती हुई नाइट्स हैं, उन्होंने कहीं ना कहीं हमको बहुत एंटाइस किया है, अपनी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया है। तारों से लेके हम अपने बड़ों से भी सवाल पूछा करते थे, एटलीस्ट सबके दिमाग में क्वेश्चन तो आता ही था। कभी ना कभी हम सबने बैठ के तारों को गिनने की भी कोशिश की है। तारों के बारे में हम लोग अपने माँ बाप से क्या सुनते हैं कि भाई आप तारे कभी गिन नहीं सकते, तारे अनगिनत हैं, हमारा सन भी एक तारा है। तो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग अक्सर कर सुनते रहते हैं। अब यहाँ पे हम लोग कुछ बेसिक सवालों का जवाब ढूंढेंगे कि ये तारे एग्जिस्टेंस में कैसे आए, कितने तारे हैं स्काई में, क्या स्काई का कोई एंड है, हमें जब रात के तरफ हम आसमान में देखते हैं क्या उस चीज़ का कभी कोई अंत है। फिर ट्विंकलिंग लिटिल स्टार्स, ये जो छोटे छोटे तार हमें तारे हमें दिखते हैं, हो सकता है कि ये हमारे सन जितने बड़े हों या सन से भी बहुत ज़्यादा बड़े हों, बट ये इतने छोटे हमको क्यों दिखते हैं? ऑब्वियस सी बात है कि बहुत दूर हैं, इतने ट्विंकली क्यों दिखते हैं? तो बहुत ज़्यादा रिफ्लेक्शन रिफ्लेक्शन के साथ लाइट आती है, इसलिए इतने ट्विंकल करते हुए दिखते हैं। एक स्लाइट आइडिया सबको होता है, लेकिन यहाँ पे साइंटिफिक बेसिक को समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं early theories, origin of the earth को लेके अलग अलग साइंटिस्ट ने शुरुआती थ्योरीज क्या क्या दी हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया हो तो बिल्कुल कर दीजिए। मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए, मुझे हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा सकते हैं। ज्योग्राफी में इंटरेस्टेड है तो NCERT six, seventh, eight, nine, tenth की ज्योग्राफी ऑलरेडी बना चुका हूँ। क्लास सेवन चल रही है, क्लास ट्वेल्व तक पूरी बनाऊंगा। साथ साथ history, polity, geography, economy, science, इनकी भी मैंने एनसीईआरटीज बना रखी है। कुछ रिमेनिंग है जो कि in the course of time अगले दो तीन महीने में मैं कंप्लीट कर दूंगा। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तब तक कंप्लीट हो भी गई हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके जेन्युइन डाउट्स का जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। जो भी करंट अफेयर्स की मैं इंडिविजुअल वीडियोस बनाता हूँ उनकी पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी। एनसीईआरटी ज्योग्राफी की पीडीएफ चाहिए तो आप एनसीईआरटी की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं।
तो भाई Origin of the Earth के बारे में बात करें तो बहुत सारी अलग-अलग प्रकार की हाइपोथेसिस प्रेजेंट की हैं अलग-अलग फिलोसफर्स ने, अलग-अलग साइंटिस्ट ने regarding the origin of the earth. Origin of the earth को लेके बहुत सी अलग-अलग प्रकार की फिलोसफीज हमारे सामने है। जैसे कि one of the earlier popular arguments था जर्मन फिलोसफर इमानुअल Kant का। बहुत डिटेल में चीजें देखने की जरूरत नहीं। इमानुअल Kant के बाद आए लाप्लास, ठीक है। लाप्लास ने 1796 में एक थ्योरी दी जिसको बोला गया नेब्यूलर हाइपोथेसिस। नेब्यूलर हाइपोथेसिस आप कह सकते हो कि पहली बहुत कंक्रीट थ्योरी थी। अच्छा, ये जो लाप्लास हैं, इनसे पहले अगर आप जर्मन फिलोसफर इमैनुअल Kant की बात करो तो Kant ने क्या थ्योरी दी थी? Kant ने भी कुछ-कुछ आप कह सकते हो कि डिस्पर्स्ड पार्टिकल की ही थ्योरी दी थी। जो सोलर सिस्टम है, सोलर सिस्टम शुरू हुआ as a cloud of dispersed particle, यानी छोटे-छोटे पार्टिकल्स आपस में फैले हुए थे, इनका एक क्लाउड था। क्लाउड मतलब ना गैस है ना पूरा सॉलिड है, काफी फैला हुआ है, मतलब ना गैस जितना आप कह सकते हो दूर दूर है और ना ही सॉलिड जितना पास पास है। डिस्पर्स्ड पार्टिकल्स है, क्लाउड है, नजर आ रहा है, और उस क्लाउड के जो पार्टिकल्स हैं उनके बीच में ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है और कहीं ना कहीं वो आपस में लड़ रहे हैं, मूव भी हो रहे हैं और उनकी केमिकल फोर्सेस ने उनको पकड़ के साथ में रख रखा है। तो ये थ्योरी दी थी इमैनुअल Kant ने। इस थ्योरी को नेब्यूलर हाइपोथेसिस में बदल दिया किसने? लाप्लास ने। लाप्लास ने क्या बोला? लाप्लास की हाइपोथेसिस बोलती है कि planets were formed out of a cloud of material associated with a youthful sun which was slowly rotating. क्या बोला जा रहा है? लाप्लास ने क्या बोला कि भाई ये जो प्लैनेट्स हैं हमारे सोलर सिस्टम के, ये उस मटेरियल, उस क्लाउड ऑफ मटेरियल से निकले हुए हैं जो एक यूथफुल सन के साथ एसोसिएटेड है। यानी कि यहाँ पे दो चीजें बोल रहे हैं आपके लाप्लास साहब। एक तो ये बोल रहे हैं कि जो हमारा सन है वो यूथफुल है, यूथफुल है मतलब अपने इनिशियल स्टेजेस में, तो बाकी स्टार्स के मुकाबले हमारा सन उतना बूढ़ा नहीं है। दूसरा ये बोल रहे हैं कि इस सन से एसोसिएटेड जो भी क्लाउड के पार्टिकल्स हैं, डिस्पर्स्ड पार्टिकल्स हैं, और डिस्पर्स्ड पार्टिकल वाली थ्योरी इमैनुअल Kant ने दी थी, ये भी मैंने आपको बताया। तो उस डिस्पर्स्ड क्लाउड से कुछ सॉलिड्स बाहर की तरफ निकले हैं और वो बने हैं हमारे प्लैनेट्स। ये बताया गया नेबुलर हाइपोथेसिस ने, किसने? लाप्लास ने। फिर 1900 पे मूव ऑन करते हैं। चैम्बरलेन और मोल्टन ने अपनी थ्योरी दी। चैम्बरलेन और मोल्टन ने क्या बोला? That a wandering star approached the sun, as a result a cigar shaped extension of the material was separated from the solar surface. मतलब कि एक दूसरा स्टार, मतलब स्टार आया, वो सन से टकराया और कहीं ना कहीं टकराने के बाद कुछ मटेरियल बाहर निकल के आ गया सोलर सरफेस से, वो प्लैनेट्स में कन्वर्ट हो गया। जैसे ये पासिंग स्टार आपका सन के सरफेस से दूर चला गया, समझ गया बात को। और फिर ये जो मटेरियल सन से निकल के अलग हुआ था, ये सन के चारों तरफ ग्रेविटी में घूमने लगा और बाद में प्लैनेट्स में कन्वर्ट हो गया। कुछ इस प्रकार की थ्योरी दी किसने? चैम्बरलेन ने और मोल्टन ने।
फिर सर जेम्स जीन्स ने क्या थ्योरी दी, और उसके बाद सर हेरोल्ड जेफरी ने क्या थ्योरी दी। सर जेम्स जीन ने और सर हेरोल्ड जेफरी ने कहीं ना कहीं ये जो पहले थ्योरी थी इनको आप कह सकते हो सपोर्ट किया, यानी चैम्बरलेन और मोल्टन की थ्योरी को सपोर्ट किया। फिर आप देखोगे बहुत समय बाद कुछ इस प्रकार के आर्ग्यूमेंट सामने आए that companion to the sun to have been coexisting, यानी कि ये जो प्लैनेट्स हैं ये सन के कंपेनियन है और ये एक दूसरे के साथ कोएग्जिस्ट करते हैं। इस प्रकार की थ्योरीज आई, मतलब बाइनरी थ्योरीज। बाइनरी सिस्टम क्या होता है? बाइनरी सिस्टम ऐसा सिस्टम होता है जहां पे दो चीजें हमेशा आपस में एक दूसरे के साथ रहती हैं। तो बाइनरी थ्योरी में जो प्लैनेट्स हैं, जो अर्थ है और जो सन है भाई, मतलब अर्थ के जो प्लैनेट्स है उनको अर्थ का ही पार्ट समझा गया, एक तरीके का बाइनरी सिस्टम समझा गया। फिर भाई 1950 में Otto Schmidt रशिया में और CarlWeizascar जर्मनी में, इन्होंने नेब्यूलर हाइपोथेसिस को थोड़ा सा बदला और जिस प्रकार से इन्होंने बदला इनके जो डिटेल्स थे वो भी अलग-अलग थे। Otto Schmidt की जो थ्योरी थी रशिया की और CarlWeizascar की जो थ्योरी थी जर्मनी की, ये दोनों थ्योरीज अलग-अलग थी। इन्होंने क्या बोला? इन्होंने बोला कि sun was surrounded by solar nebula containing mostly the hydrogen and helium along with what may be termed as dust, मतलब एज डस्ट। मतलब इन्होंने ये बोला कि भाई सन चारों तरफ सोलर नेब्यूला, नेब्यूला मतलब डस्ट समझ लीजिए, डस्ट पार्टिकल्स आपस में डिस्पर्स्ड हैं, एक तरीके का क्लाउड, एक तरीके का स्मोक सा लग रहा है। क्लाउड समझते हैं ना, क्लाउड्स बादल तो आप सबने देखे हैं, लेकिन इतने साफ बादल नहीं है, गंदे बादल समझ लीजिए, ये सोलर नेब्यूला है। तो भाई हाइड्रोजन जो सन है, सन के चारों तरफ सोलर नेब्यूला है और इस सोलर नेब्यूला में हाइड्रोजन है और प्राइमरीली हीलियम है। तो हाइड्रोजन और हीलियम है इस नेब्यूला में और कुछ हद तक डस्ट है, गंदगी है। फिर भाई फ्रिक्शन हुआ, कोलिजन हुआ पार्टिकल का, ऑब्वियस सी बात है नेब्यूला है, बहुत सारे पार्टिकल्स एक दूसरे के पास डिस्पर्स्ड हैं तो आपस में लड़ेंगे, फ्रिक्शन होगा, जिसके चलते बनेगा एक डिस्क शेप्ड क्लाउड, एक डिस्क शेप्ड क्लाउड बनेगा, ठीक है ना भाई। और इस डिस्क शेप्ड क्लाउड में ही प्लैनेट्स बनेंगे through the process of accretion, क्योंकि जो डिस्क शेप्ड क्लाउड्स हैं इनमें से जो आसपास के पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे के और आसपास आते जाएंगे, आसपास आते जाएंगे, कंसंट्रेट होते जाएंगे और एक्रेशन के थ्रू वो अपने आप को प्लैनेट्स में बदल लेंगे। तो ये एक नई थ्योरी है। तो आप देख सकते हो कि हमारे सन के चारों तरफ प्लैनेट्स कैसे बने, इसके लिए बहुत सारी थ्योरीज यहाँ पे नजर आ रही हैं, ठीक है।